गंगोपा काका, इन महिलाओं को प्रशिक्षन देने के लिए हमें एक निपुन तलवार बास चाहिए था तो मैंने सूचा, ऐसी व्यक्ति हमारे घर में ही तो है इसलिए मैंने सदाशिफ को यहां बुलवाया है जी, चलिए फिर, चलिए आई जैशे फिर्शमा जादा, हम चाहते हैं कि महिला शेस्तुशाला प्रस्ताव का फैसला अब आप सबको पढ़कर सुनाईए जी केवल राजघराने की महिला है, बलकि मालवा की हर एक महिला का आना अनिवार्य है इतना ही नहीं, आने वाली पीडियों में ये प्रस्ताव हमेशा के लिए पारित रहेगा इसके अनुसार जो भी महिला, 16 वर्ष और 40 वर्ष के बीच की है, सक्षम है, शक्तिशाली है वो यहां आकर निश्चित रूप से इस शस्त्रशाला में प्रशिक्षन ले सकती है केवल व्रिद और असाय महिलाओं के लिए इस शस्त्रशाला प्रशिक्षन से छूट है बाकि सभी महिलाओं को यहां आकर शिक्षा ग्रहन करना अनिवार्य होगा इस महिलाओं शस्त्रशाला में प्रवेश और यहां के प्रबंधन का पूरा जिम्मा शार्जा और दुश्चन को सौफ दिया गया है यह क्या बात हुई अभी अभी शस्त्रशाला सीखी है और दुश्चन का तो इसे कुछ लेना देना भी नहीं तो फिर इन दोनों को प्रवंधन का जिम्मा की हूँ आखाब शस्त्रविद्या में हुनर से ज्यादा इंसान का जजबा माइने रखता है कुछ कर दिखाने की उसकी सोच माइने रखती है और इस पत के लिए कोई ऐसा चाहिए जो इस संकल्पना में पूरा विश्वास रखता हो तो सार्जा और तुष्षंद में है और रही बात महिलाओ को प्रशिक्षन दे लेगी तो हमारे हुनरमन सिखाहियों में प्रशिक्षन देंगी ये दोनों तो बस ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओ को यहां ले आने का फाम करेंगे और उसकी शुरवात हो गई है तो यह है हमारी अगामी महिला सेना की पहली शिल्लेदार आप सभी का हार्दिक स्वागत है दादा आप आगे पढ़िए जी इस शस्त्रशाला के प्रमुक संचालक पद का जिम्मा श्रीमती अहिल्यवाई होलकर के पास होगा अहिल्या वो हमीशा आपके तर्थ को हत्यार बनाने की कोशिश करती है लिकिन इस पत का जिम्मा तो गंगुबगा को दिया गया था ना तो फिर यह बदलाव क्यों है मैंने कोई पदलाव नहीं किया है छोड़ी सुपधाजी यह देखो ओ आहिल्या गंगुबा तात्या का नाम काटकर तुमारा नाम लिखाए यह आपर यह क्या है यह महिला श्रस्त्रशाला के कागजात है छोटी रानी की अंतिम महर लगवाने के लिए लाया था अंतिम महर बहुत अच्छे लाओ जरा देखो तो लाओ लाओ जी महरुजी जी जरा देखिये कोई कमी तो नही रहेगी वैसे आज यह मुख्या अधिकारी कौन है उनसे कहिए सुरक्षा व्यवस्ता अच्छी है और हम पूरे सुरक्षा दल की शिफारिश करेंगे जी यह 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 मैंने नहीं किया है छोटे सुपितार जी अंतिम महर तो आप ही की लगी है छोपिरानी साहिर और वैसे भी इस पद में मुझे कोई रुची नहीं है लेकिन इस तरह मेरा अपमान करके आपने अच्छा नहीं किया छोपिरानी साहिर आप मुझे इस कारिया से दूरी रखें तो अच्छा होगा मेरे लिए क्योंकि मेरा भी आत्मसम्मान है सदाशिव भी इस सियोजना का हिस्सा नहीं बनेगा चलो सदाशिव सदाशिव को तो मैंने यहां पर गुलाया है वो एक निपन दलवार बाज है और मैं चाहती थी कि यह वो यहां महिलाओं से परास्त हो और अपमानित हो यहीं चाहती थी ना नहीं कुतिरानी साहर आप भली भात ही जानती पड़े सुवेदार जी ने सदाशिव को अयोग्यगोचित किया है गिर्वी आप उसे यहां प्रशिक्षक बना रही है सिधा सिधा यह अभित करता है कि आप सदाशिव का अपमान करवाना चाहती थी आप रानी हैं सर्वार आपका सरकार आपके आप जो चाहे निरने ले सकती है पर किसी के व्यक्तिकत जीवन में अस्तक्षेव कंगुबा काका नहीं छोटे सुवेदार जी सदाशिव को इंदोर का हिसाब किताब सौपा गया है जो अधूरा है उसे पूरा करना है शमा चाहता हूं तुम वाँ क्या देख रहे हो सदाशिव मेरा तुमें आदेश है मेरे साथ चलो तुमें पता है ना तुम लोग को क्या करना है यह पहली लड़ाई होगी जो बिना तलवार के साथ लड़ी जाएगी और जीती भी चाहेगी प्रक्ट हें जुट जसमें विरो ती हों गयास वो एंके प्रक्ट है प्रक्ट है प्रक्ट है प्रक्ट है झाल, क्रॉग यह झाल गंगो बाका का देखिए उस दस्तावेज का क्या हुआ आपका नाम दस्तावेज में कैसे बदला हम नहीं जानते हैं और नहीं अहिल्या को इस बारे में कुछ प्रश्चा करना चाहें तो मैं प्रस्तूत हूं ठीक है काका हम दरसल आपसे इस बारे में बात करने आये थे कि कल हमें जैपुर की मुहीम के लिए रवाना होना है और हम आपसे यह जानना चाहते थे कि मुहीम के लिए गोला बारूद शस्त्र और सिपाईयों की पुड़ी सब तयार तो है ना हम इस मुहीम को जीत कर पूरी तुनिया को यह दिखा देना चाहते हैं कि मारा ठाउस जोलोजने का क्या अन्जाम होता है और इसी मुहीम के सिलसिले में हमें आपसे आपकी कुछ सलाह चाहिए थी देखिए गंगो बखागा जन्मत अहिल्या के पक्ष में है तो हम जन्मत हमेशा सही नहीं होता जोटे सपेदार जी जनहित जितना जनता समझती है उससे कही ज्यादा राजदरबार राजा और मंत्री उसे समझते है चोटी रानी सहेब जिस तरह एक के बाद एक पैसले ले रही है वो भी बिना किसी मतलब के चोटी सुबिदार जी जिदि आप मालवा का सुरक्षिन भविश्य चाहते हैं त जिदि आपकी मुहिम की सारी तयारियां हो गई है अब एक बार चलके स्वयम निरिक्षण कर लीजिए तुम चिंता मत करो है लिए यह सही समय नहीं है गंगोबगा कासे बात करने के लिए अजी आपकी में खाना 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 शुवी कीजे अजी भूख लगी है भूख लगी है ठीक हाना लगवाते हैं तिपाई काओमालों को गहिए कि खाना परोज दें जी ठीक है अजी भूख लगा दो लाज कमार जी और अनके मित्रों को भूख लगी है तुम्हें पता है मा तुम लोगो क्या करना है असली गाओ वाले जो खाना बनाने वाले हैं उन्हें बंदी बना कर तुम्हें उनकी जगा लेनी होगी है खाना परोसने वाले हैं तो आप लोग खाना खाना शुरू कीजिएगा हम अजी मैं मेरे दोस्त आप और छोटी आई सब एक साथ बैठ के खाएंगे सब सिपाई भी साथ में बैठ जाएंगे और गावाले तो है खाना परोसने के लिए बहुत माजा आएगा माले राओ आप चुप-चाप से अपने दोस्तों के साथ खाना खाएंगे हम कि अज जी यह हमारा वन भोजन है राजा माले राओ का वन भोजन है इसलिए यहां वाई होगा जो मैं गाउंगा अज़ा चलिए माले राओ राजा माले राओ का वन भोजन है तो इसलिए हम सब लोग साथ में मिलके खाना खाएंगे हुश हाँ तैनिक आप लोग आईए खाना खाने आईए मुश हा था हाँ खाया ब्लोग भी? खाया ब्लोग भी? खाया ब्लीड नहुआ है डीज़ल झाल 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 किना थे है, आपना थे उपना झाल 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 कौन हो तुम लोग? सब्सक्राइब के लिए संयोग वष निकली थी स्वान्भोजन के लिए लेखना अब लगता है शिव शम्भु ने ये बुद्धी थी मुझे यहाँ भीजा किसके कहने पर किया ये सब? बताओ क्यों किया? किसने भेजा है तुम्हें याँ पे? देखो चेतानी दो बार नहीं दी जाते है और मैं भी एक ही बार चेतानी देती हूं आखरी बार पूछ रहे हूं तुम्हें किसके कहने पर किया ये सब? किसने भेजा है तुम्हें बताओ पताओ वर्ना पताता हूँ पताता हूँ बताता हूँ बोला हम सब हम सब हम सब इश्वरी सिंगे सिपाही है और हमने माले राउ को अगवा करने की योजना बनाई थी माले राउ को अगवा करने की योजना तुम्हारी आत्मा कैसी नहीं कापी ये गिनोना विचार मन में आने से पहले और माले राउ वन भोजन के लिए आने वाला है कि बात तुम लगों को कैसे बता चली किसे बता चली किसे बता चली किसे बता चली किसे बाड़े के कुछ वरना ये तलवार तुम्हारे गर्दन के आर पार होगी, नाम बताओ कौन है वो गंदर नाम बताओ बताता हु बताता हु जल्दी बोलो उसका.. उसका नाब है उसका नाब है प्रणवारा थान्हों प्रणवार रहें उपस्टार नहीं करता है